Hey guys, this is CA CMA ASHUTOSH LATA from Jaipur, Rajasthan for you all. So guys, स्वागत है आप सभी लोगों का लाटा प्रोफेशनल एकेडमी के प्लेटफॉर्म पर, जहां पर कॉस्टिंग आसान है। दोस्तों आज के सेशन में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं CMA FINAL का SCM new syllabus paper number 16, जो कि है दिसंबर 2023 एग्जाम का। इस पेपर के अंदर मैं आप लोगों के साथ इस छोटे से सेशन में डिस्कस करूंगा आप लोगों के एमसीक्यूज, जो कि आप लोगों के पूरे के पूरे एमसीक्यूज कैसे सॉल्व करने थे, कैसा सब कुछ था, आपको बताऊंगा कैसे कौन से का क्या आंसर रहेगा वो मैं आपको बताऊंगा। टोटल 30 मार्क्स के एमसीक्यूज हैं, आप लोगों को आइडिया है, 2 marks each for the 15 questions. तो अकॉर्डिंगली आप लोगों को क्या करना है, वीडियो के एंड में कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आप लोगों के इस 30 मार्क्स में से कितने मार्क्स आ रहे हैं इस एमसीक्यूज में। जैसा कि मैं रिव्यूज देख पा रहा हूं, सारे स्टूडेंट्स का कहना था सर एमसीक्यूज थोड़े से ट्रिकी लगे, डिस्क्रिप्टिव पार्ट तो बहुत इजीली मैनेजेबल था, बट एमसीक्यूज थोड़े ट्रिकी लगे, एक बार आप बता देते तो अच्छा रहता कि किसका कैसे क्या आंसर रहेगा। तो दोस्तों मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं इनके सारे एमसीक्यूज कैसे कैसे सॉल्यूशंस होंगे, सारा सब कुछ डिस्कस करेंगे। एंड आप लोगों का फिर भी कोई डाउट रह जाए तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा एंड वीडियो को लाइक किए बिना मत जाइएगा। पूरे 30 मार्क्स का सॉल्यूशन मैं आप लोगों को बताने वाला हूं अगले 20 मिनट के अंदर अंदर, ठीक है, या इवन लेस देन that, ठीक है। तो आइए दोस्तों फटाफट से without wasting a single minute, now let's move to the question number 1। एक आप लोगों को एक एक क्वेश्चन, सबसे पहली चीज, बहुत सारे स्टूडेंट्स का डाउट है सर क्या हमें कोई डिस्क्रिप्शन देने की जरूरत है। आप यहां पर ध्यान से देखिए, क्वेश्चन ने कहा choose the correct option, that means आप लोगों को केवल करेक्ट ऑप्शन चूज करना है, ये आपने कैसे किया ये बताने की जरूरत नहीं है। ओल्ड सिलेबस के अंदर ये चीज जरूर बताने की हुआ करती थी, बट न्यू सिलेबस में ये चीज हटा दी गई है, आपको केवल करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। तो क्वेश्चन ने कहा down time due to defect in quality is an example of. अब क्वेश्चन कहता है कि अगर क्वालिटी में डिफेक्ट है तो उसके कारण से आपका डाउन टाइम आ रहा है। अब आपको डाउन टाइम आ रहा है कहां पर आएगा सर? डेफिनेटली आपके इन हाउस फैक्ट्री के अंदर। किसके कारण से आ रहा है? क्योंकि क्वालिटी में डिफेक्ट था। तो क्वालिटी में डिफेक्ट के कारण से अगर डाउन टाइम आ रहा है तो दोस्तों ये आप लोगों के लिए हो जाएगा इंटरनल फेलियर, ठीक है। Then उसके बाद में नेक्स्ट आता है एक ऐसा पॉइंट जो कि यूजुअली स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ा थ्योरेटिकल पॉइंट रहता है, सर ये चीज का क्या आंसर रहेगा? डेफिनेटली इसमें बड़ा क्वेश्चन रहेगा कि किसका सही है। Which one of the following important pillar of strategic cost management determines the company's comparative position in industry in term of performance. मतलब परफॉर्मेंस के बेसिस पर कंपैरेटिव पोजीशन आपको डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज की चेक करनी है, तो उसके लिए बहुत, अगर आप एक नॉर्मल आईक्यू लेवल भी लगा देना, देखो कंपैरिजन और पोजीशन को कंपेयर करना है तो भैया उसके लिए स्ट्रेटेजिक पोजिशनिंग एनालिसिस आप लोगों को करना है कि स्ट्रेटेजिकली किसकी परफॉर्मेंस कैसी है, तो उसकी पोजिशनिंग देखनी है। तो that's all, point number C will be the correct answer. Then अब आते हैं आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चन चालू।
क्वेश्चन आपका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट से बेस्ड है। तीन आपके इसमें पर्टिकुलर बात करें तो तीन प्रोडक्ट हैं ए, बी और सी। और क्वेश्चन कहता है कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बताओ ए की क्या होगी, मतलब कि अगर हम ए बनाते हैं तो डेफिनेटली क्या होगा, आपको पता है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का मतलब होता है जो भी हमारा सेकंड बेस्ट ऑप्शन था उस सेकंड बेस्ट का जो हमको प्रॉफिट फॉरगोन करना पड़ रहा है वो प्रॉफिट। अब मुझे एक चीज बताओ, अगर आप ए बना रहे हो तो इसका मतलब आप ना तो बी बना पा रहे हो ना ही सी बना पा रहे हो, क्योंकि क्वेश्चन ने कहा है ए और बी और सी, तो मतलब आप या तो ए बना सकते हो या बी बना सकते हो या सी। अब आप ध्यान से देखो, अगर आप बी बनाते हो तो कितनी यूनिट बनाओगे सर, 3500, तो बी की आप बना सकते हो 3500 यूनिट, ठीक है। और अगर सी बनाते हो तो सर 5000 यूनिट, ठीक है साहब 5000 यूनिट। और इनसे होने वाला जो कंट्रीब्यूशन है वो कितना है, ए बी सी का दे रखा है 10 11 8, तो इसका मतलब बी का 11 और सी का 8। अब मुझे एक चीज बताओ, अगर आप 3500 को 11 से मल्टीप्लाई करते, मतलब अगर आप बी बनाते तो आपको 39,500 का प्रॉफिट होता, मतलब कि कंट्रीब्यूशन होता। और वहीं आप अगर सी बनाते तो कितना होता सर, 40,000 का होता। तो अब मुझे एक चीज बताओ, अगर आप ए नहीं बनाते तो आप क्या बनाते सर, डेफिनेटली जो सेकंड बेस्ट है, हम बी पर क्यों जाते, जब हम 40,000 कमा सकते हैं तो हम 39,000 क्यों कमाएँगे। तो accordingly 40,000 will be the correct answer, तो अकॉर्डिंगली डी हो जाएगा। अब आता है एक बड़ा ही एम्बिग्यूटी, इस क्वेश्चन के बारे में आप लोग मुझे जरूर से बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 4, इसके बारे में क्या है, जैसा ही पेपर हुआ ना तो लगभग मैं 10 से 15 स्टूडेंट्स को इसके रिप्लाई देते के, दे दे के मैं थक चुका था। फिर उसके बाद में मैंने यही सोचा कि यार मैं मेरे रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स के जो भी व्हाट्सएप ग्रुप्स बने हुए हैं, मैं उन रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स को इसको मेरे वॉइस नोट के जरिए मैं इसको रिप्लाई कर दूं। तो मैंने इसको मेरे स्टूडेंट्स जो रजिस्टर्ड हैं उनको सबको मैंने इसके बारे में बताया। ऑल्दो कुछ लोगों ने, मेरे स्टूडेंट ने भी इसमें गलती करी और उसके पीछे की गलती क्या हुई है वो भी मैं आपको बताता हूं। देखो क्वेश्चन ने क्या बोला, Robinson Limited a manufacturing company has a break even point when sales are 10 lakh. Question कह रहा है कि एक रॉबिन्सन लिमिटेड करके एक कंपनी है, उसको ब्रेक इवन पॉइंट अचीव होता है जब उसकी सेल होती है 10 लाख। आपको पता है ब्रेक इवन पॉइंट का मतलब होता है नो प्रॉफिट नो लॉस, या मैं यूं कहूं कि total sales is equal to total cost हो। तो इसका मतलब क्या है, बड़ा सिंपल है, अगर आपकी सेल 10 लाख है ब्रेक इवन पर तो इसका मतलब आपकी टोटल कॉस्ट भी कितनी होगी सर, 10 लाख। अब आपकी टोटल कॉस्ट 10 लाख है, उसमें से फिक्स्ड कॉस्ट है 4 लाख, तो 10 लाख में से अगर आपकी फिक्स्ड कॉस्ट 4 लाख है तो मुझे यह बताओ कि आपकी वेरिएबल कॉस्ट कितनी होगी सर, 6 लाख होगी। क्लियर है, वेरिएबल कॉस्ट 6 लाख। अब आइए क्वेश्चन बोलता है to realise profit of rupees 2 lakh from sales of 3 lakh units, selling price per unit क्या होगी। मतलब क्वेश्चन क्या जानना चाह रहा है, क्वेश्चन जानना चाह रहा है कि अगर मुझे 2 लाख का प्रॉफिट अर्न करना हो तो मुझे कितनी सेलिंग प्राइस रखनी है। अब आपको पता है आपके लिए यहां पर क्वेश्चन ने सेल यूनिट दे रखी है, तो इसका मतलब 2 लाख रुपए अगर आपको कमाने हैं 3 लाख यूनिट को सेल करके, तो इसका मतलब डिजायर्ड सेल्स कितनी हो गई सर, 3 लाख। अब आप देखिए, आपको पता है डिजायर्ड सेल्स निकालने का फॉर्मूला अगर आपको यूनिट्स में निकालना है तो फॉर्मूला होता है fixed cost that means 4 lakh plus आपका डिजायर्ड प्रॉफिट that means आपका 2 lakh divided by contribution per unit.
is equal to हो जाता है आपकी डिजायर्ड सेल्स। तो वो है आपकी इस क्वेश्चन में 3 लाख। क्वेश्चन चाहता है कि 3 लाख यूनिट अगर मेरे को रखनी है तो बताओ, तो अकॉर्डिंगली क्या कंट्रीब्यूशन पर यूनिट आ जाएगा कि इससे आंसर है yes sir, contribution per unit आ जाएगा। कितना होगा सर? 6 लाख डिवाइडेड बाय 3 लाख, तो आपके लिए 2 रुपए का कंट्रीब्यूशन अगर आप कमाते हो तो आप 3 लाख रुपए की आपकी क्या हो जाएगी, 3 लाख यूनिट्स आपकी हो जाएगी डिजायर्ड सेल्स 2 लाख रुपए कमाने के लिए। तो इसका मतलब 2 लाख रुपए अगर आपको कमाने हैं, 2 लाख सॉरी हाँ यस 2 लाख रुपए अगर आपको कमाने हैं 3 लाख यूनिट से, तो आपका कंट्रीब्यूशन होना चाहिए 2 रुपए, ताकि आप 3 लाख पर 2 रुपए के हिसाब से आप 6 लाख रुपए कमाओ, उसमें से 4 लाख फिक्स कॉस्ट दे दो तो भी आपके पास 2 लाख बच जाए। अब 2 रुपए हो गया कंट्रीब्यूशन। अब आपको पता है फॉर्मूला ये कहता है कि selling price is equal to, आपको पता है सेलिंग प्राइस में से जब आप वेरिएबल कॉस्ट लेस करते हो तो आता है कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। अगर मुझे सेलिंग प्राइस निकालनी हो तो क्या करूं सर, ये माइनस का जो वेरिएबल कॉस्ट है ये उधर ले जाओ और ये प्लस कर दो। तो इसका मतलब मेरे पास अगर मुझे सेलिंग प्राइस निकालनी है तो मुझे क्या करना है सर, कंट्रीब्यूशन में वेरिएबल कॉस्ट जोड़ देना है। अब आपके लिए यहां पर सर वेरिएबल कॉस्ट कहां से है, तो बड़ा सिंपल है, अभी अभी हमने निकाला 6 लाख की वेरिएबल कॉस्ट है, 3 लाख यूनिट पर 6 लाख की वेरिएबल कॉस्ट, तो इसका मतलब 2 रुपए की वेरिएबल कॉस्ट हो गई। तो 2 रुपए का कंट्रीब्यूशन, 2 रुपए की वेरिएबल कॉस्ट, तो आंसर हो जाएगा 4। अब इसमें जो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ने जो कॉमन मिस्टेक करी है वो क्या है, कॉमन मिस्टेक जो स्टूडेंट्स ने करी वो मैं भी आपको बता देता हूं। स्टूडेंट ने क्या किया कि सर आप देखिए ब्रेक इवन पॉइंट है 10 लाख सेल्स पर, 10 लाख सेल्स पर आपका ब्रेक इवन पॉइंट है, 4 लाख की फिक्स कॉस्ट है। सर ब्रेक इवन पॉइंट पर आपके लिए कंट्रीब्यूशन फिक्स कॉस्ट के बराबर होता है, यह हमें पता है सर। तो इसका मतलब सर 4 लाख का कंट्रीब्यूशन आया 10 लाख की सेल पर, तो सर ये 40% हो गया। तो हमने सर क्या किया कि आपके लिए हमने क्या किया सर, देखिए 4 लाख रुपए का हमारा फिक्स कॉस्ट प्लस 2 लाख रुपए का हमारा डिजायर्ड प्रॉफिट डिवाइडेड बाय कर दिया सर हमने 40%, इससे हमारे पास आ गई total desired sales in rupees, क्योंकि पीवी रेशियो का डिवाइड लगाने से रुपीज में आ जाती है। तो हमने सर क्या किया, 6 लाख में 40% का डिवाइड लगा दिया, उससे आ गई हमारे पास 15 लाख, 15 लाख रुपए, 15 लाख रुपए हुए 3 लाख यूनिट के लिए, तो सर डिवाइडेड बाय 3 लाख कर दिया तो आंसर आ गया 5। तो सर हमने इसका आंसर बी कर दिया 5 रुपए। अब ये गलत है ये तो मैंने बता ही दिया, क्योंकि जब आंसर सी है तब तो गलत है, लेकिन पॉइंट ये है कि सर ये गलत क्यों है। दोस्तों आप ध्यान से देखोगे, अगर आप इसको 40% ही मान के चल रहे हो तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब तो आप वही सेलिंग प्राइस मानते हुए चल रहे हो जो पहले रही है। सर ऐसा क्यों? आप सोच के देखो, अगर आपकी सेलिंग प्राइस 5 रुपए आ रही है, 40% का कंट्रीब्यूशन है, इसका मतलब आपका कंट्रीब्यूशन पर यूनिट 2 रुपए आया होगा, क्योंकि 5 का 40%, 5 मल्टीप्लाई बाय 40% ये हो गया आपका 2 रुपए। तो इसका मतलब वेरिएबल कॉस्ट क्या 3 रुपए आई है क्या? क्योंकि 5 में से 3 लेस करोगे तभी तो 2 रुपए आएगा। अब मुझे एक चीज बताओ, अगर ऐसी केस है तो ऐसे केस के अंदर बड़ा सिंपल है, ध्यान से देखेगा, अगर आप लोगों को मैं बोलूं यहां पर भाई रुक जाओ यार, तो 5 में से 3, तब की वेरिएबल कॉस्ट तो 2 रुपए थी। अब मुझे एक चीज बताओ, वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट पहले 2 रुपए थी, अब 3 रुपए हो जाएगी क्या? नो। मैं हमेशा से मेरे बैच में कम से कम 60 टू 70 टाइम्स ये बात बोलता हूं कि वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट हमेशा फिक्स्ड होती है और फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट हमेशा वेरिएबल होती है, क्योंकि जो वेरिएबिलिटी के आधार पर जब हम कॉस्ट को बांटते हैं ना, वो हम टोटल कॉस्ट के आधार पर बढ़ता है। मतलब कि वेरिएबल कॉस्ट टोटल में वेरिएबल होती है और फिक्स्ड कॉस्ट टोटल में फिक्स्ड होती है। ये कॉन्सेप्ट मैंने क्लास में काफी बार समझाया हुआ है, ठीक है। तो एक बार क्वेश्चन नंबर 5 से पहले मैं एक सेकंड का ब्रेक ले रहा हूं, कोई अर्जेंट कॉल है। मेरे ही एक स्टूडेंट का कॉल आ रहा था, बार बार कर रहा था, जयपुर का ही गोविंद है एक स्टूडेंट, उसका। चलिए question number 5, Amon Limited plan to introduce new product ZOS is using target cost approach. बहुत बढ़िया sir, target cost approach follow कर रहा है। Selling price of the product ZOS is set 120 for each unit and sales revenue for the coming year is expected to 9,60,000. अब मुझे एक चीज बताओ, क्वेश्चन कह रहा है कि भाई साहब हम लोग 120 रुपए की सेलिंग प्राइस रखेंगे और 9,60,000 रुपए हम एक्सपेक्टेड सेल्स है। तो मुझे एक चीज बताओ, 9,60,000 की एक्सपेक्टेड सेल है और हम सेलिंग प्राइस रख रहे हैं 120, इसका मतलब यूनिट्स कितना रखना चाह रहे हो सर? 8000 यूनिट। कैसे आया? 9,60,000 total sales divided by selling price 120, तो आ गया 8000 यूनिट्स। आगे चलिए, the company require a return of 15% on the coming year on its investment of 20 lakh. और क्वेश्चन कह रहा है कि कंपनी चाहती है कि वो अपने 20 लाख के इन्वेस्टमेंट पर 15% रिटर्न कमाए। अब 20 लाख का 15% मतलब कि 3 लाख, वो 3 लाख का रिटर्न कमाना चाहती है, ठीक है। What is the target cost per unit for the coming year? Target cost per unit कितनी होगी? तो भाई साहब आप 9,60,000 रुपए की सेल करना चाह रहे हो, उसमें से आप 3 लाख रुपए का प्रॉफिट कमाना चाह रहे हो। इसका मतलब आप 9,60,000 में से अगर आप 3 लाख लेस कर दोगे तो इसका मतलब आपको अपनी टारगेट कॉस्ट जो रखनी पड़ेगी वो रखनी पड़ेगी 6,30,000। अब ये 6,30,000 आपको कितनी यूनिट्स के लिए रखनी है सर? 8,000 यूनिट के लिए। तो 6,30,000 में जब आप 8,000 यूनिट का डिवाइड लगाएंगे तो आपका टारगेट कॉस्ट पर यूनिट आ जाएगी, सॉरी 6,30,000 नहीं 6,60,000, तो आ जाएगा 6,60,000, सॉरी कैलकुलेशन मिस्टेक। तो 6,60,000 में जब आप 8,000 का डिवाइड लगाएंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा 82.5, और इस तरीके से आप लोगों का इसका आंसर हो जाएगा सी। तो इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन भी आपका हो जाएगा, ठीक है। मुझे बताना जरूर कि आपके मार्क्स कितने आ रहे हैं आउट ऑफ 30 मार्क्स, और आपका कौन सा क्वेश्चन गलत हुआ है और क्यों हुआ है, ये भी मुझे जरूर बताइएगा कि सर जैसे आपका 30 मार्क्स में से आपको लग रहा है कि सर मेरे तो 11 ही क्वेश्चन सही हुए हैं, तो आप मुझे जरूर बताइएगा ताकि कमेंट सेक्शन में कॉमनली पता चले कि स्टूडेंट्स की कॉमनली कौन सा क्वेश्चन गलत हुआ है, ये चीज मुझे पता चले। और अगर आपको कोई सा भी क्वेश्चन में डाउट हो कि सर ये वाला क्वेश्चन मेरे को समझ में नहीं आया, तो आप वो भी पूछ सकते हैं, मैं आपको डेफिनेटली जवाब दूंगा।
The highest negative opportunity cost value in unused cell of transportation matrix is chosen to improve current solution because आपको पता है ट्रांसपोर्टेशन में हम लोग क्या करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन में हमने हमारी क्वांटिटी असाइन कर दी। क्वांटिटी असाइन करने के बाद में हम लोग ऑप्टिमलिटी टेस्ट करते हैं और ऑप्टिमलिटी टेस्ट करने के लिए हम लोग डेल्टा आईजे निकालते हैं और वो डेल्टा आईजे में हम लोग क्या करते हैं, अगर डेल्टा आईजे पूरा का पूरा पॉजिटिव है तो that means हमारा सॉल्यूशन ऑप्टिमल भी है और हमारा सॉल्यूशन यूनिक भी है। अगर हमारा क्वेश्चन का जो डेल्टा आईजे है वो सारे अनयूज्ड सेल पर, जहां पर भी अनअलोकेटेड सेल पर, अगर डेल्टा आईजे कहीं पर सारे आ तो रहे हैं पॉजिटिव लेकिन कुछ जगह पर जीरो भी है, तो ऐसे केस के अंदर उस सॉल्यूशन को हम लोग क्या कहते हैं कि ये सॉल्यूशन आपका ऑप्टिमम तो है बट यूनिक नहीं है। क्यों? क्योंकि जहां पर जीरो आ रहा है हम वहां पर भी अलोकेट कर सकते हैं। लेकिन अगर कहीं पर डेल्टा आईजे माइनस आ जाता है, that means ये क्या कहता है, ये डिनोट करता है कि आपके पास अपॉर्चुनिटी है, आप अपनी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को और कम कर सकते हो। <coughs> तो क्वेश्चन ने कहा, और आपके अगर वो नेगेटिव जो है, नेगेटिव आपके पास एक से ज्यादा दो जगह आ रहे हैं, एक जगह पर माइनस दो आ रहा था, एक जगह पर माइनस पांच आ रहा था, ये क्या डिनोट करता है? ये डिनोट ये करता है कि अगर आप माइनस दो वाली जगह पर एलोकेट करोगे तो आप दो रुपए बचा पाओगे, आप अगर माइनस छह वाली यूनिट पर करोगे तो आप छह रुपए बचा पाओगे। तो ये, ये चीज बताता है। क्वेश्चन यही पूछ रहा है कि हाईएस्ट नेगेटिव जो है उस पर आप असाइनमेंट अनयूज सेल को चूज करते हो तो वो क्यों करते हो? तो बड़ा सिंपल है, क्योंकि आप कॉस्ट रिडक्शन पर यूनिट चाहते हो, तो it represented maximum possible cost reduction per unit. उम्मीद करता हूं क्लियर है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बड़ा आसान सा क्वेश्चन था ये। इस क्वेश्चन के अंदर मैं पूरा बता देता हूं। आपको 800 एडिशनल यूनिट बनानी है और क्वेश्चन चाहता है कि the change will result in increase in throughput contribution. आपको पता है थ्रूपुट कंट्रीब्यूशन क्या होता है? थ्रूपुट कंट्रीब्यूशन होता है जो आपकी सेलिंग प्राइस है उसमें से केवल मटेरियल की कॉस्ट आपको लेनी होती है, क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट हम लोग कंट्रीब्यूशन में तो क्या करते हैं, ऑल वेरिएबल कॉस्ट लेस करते हैं, लेकिन थ्रूपुट कंट्रीब्यूशन में केवल और केवल, क्योंकि थ्रूपुट कंट्रीब्यूशन का जो कॉन्सेप्ट है वो ये कहता है, थ्रूपुट अकाउंटिंग जो कॉन्सेप्ट है वो कहता है कि हमारे लिए जो वेरिएबल कॉस्ट है वो केवल है ही मटेरियल। तो जब केवल है ही मटेरियल तो थ्रूपुट कंट्रीब्यूशन कैसे आएगा? सेलिंग प्राइस में से वेरिएबल कॉस्ट लेस करके, और सेलिंग प्राइस में से वेरिएबल कॉस्ट कौन सी? मटेरियल। तो यहां पर आप ध्यान से देखोगे आपको सेलिंग प्राइस दे रखी है 18,000, आपको मटेरियल की कॉस्ट दे रखी है 7,000, तो 18,000 माइनस 7,000 तो आ जाएंगे 11,000 रुपए पर यूनिट का आपका थ्रूपुट कंट्रीब्यूशन हो गया। और आप एडिशनल कितनी यूनिट्स बना रहे हो सर? 800 एडिशनल यूनिट्स हम लोग बना रहे हैं, तो 800 यूनिट्स को आप 11,000 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 88 लाख। उम्मीद करता हूं ये वाला क्वेश्चन तो किसी का भी गलत नहीं हुआ होगा। Then next.
ये एक बहुत बेसिक सा क्वेश्चन था लर्निंग कर्व पर। लर्निंग कर्व में आपको क्वेश्चन ने कहा कि हम पहली यूनिट को बनाने में 200 मिनट लगाते हैं और अगर हमारा लर्निंग रेट 90% है तो आप हमें बताइए सेकंड यूनिट को बनाने में कितना समय लगेगा। अब देखो पहली यूनिट को बनाने में 200, आपको पता है आप जब इस 200 को आपकी लर्निंग रेट से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो आपके पास आएगा 180। ये 180 क्या डिनोट करता है? ये डिनोट करता है आपकी फर्स्ट और सेकंड यूनिट का एवरेज टाइम, कि मतलब कि पहली यूनिट को बनाने में 200 घंटे लगे, दूसरी यूनिट को जैसे ही हम लोग बना देंगे तो हमारा टोटल एवरेज टाइम जो है वो 180 होगा। अब मुझे एक चीज बताओ, अगर दो यूनिट का एवरेज 180 है तो दो यूनिट का टोटल कितना होगा? 360। एक यूनिट का एवरेज जो है वो आपका आ रहा है 180, तो दो यूनिट का समय कितना होगा सर? 360। अब मुझे एक चीज बताओ, पहली यूनिट को बनाने में 200 घंटे लगे और पहली और दूसरी दोनों यूनिट को बनाने में 360 मिनट लगा, सॉरी मिनट्स में दे रखा है, तो पहली यूनिट को बनाने में 200 घंटे लग, 200 मिनट लगे और पहली और दूसरी दोनों को बनाने में 360 लगे हैं, तो इसका मतलब जो इंक्रीमेंट टाइम है 160 मिनट का वो क्या है? वो सेकंड यूनिट को बनाने में लगने वाला समय है। तो आपका ये 160, ये A will be the correct answer. उम्मीद करता हूं इसमें भी किसी को कोई डाउट नहीं रहा होगा, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट आपका एक सिमुलेशन के ऊपर क्वेश्चन था, बड़ा बेसिक सा क्वेश्चन था। आपको पता है सिमुलेशन में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग सिमुलेशन टेबल को एक क्यूमुलेटिव रेंज क्रिएट करते हैं। क्वेश्चन ने आपसे ये कहा है रैंडम नंबर को यूज करते हुए डिटरमाइन करना है processing time that would be used to simulate the fifth sample. आपसे क्वेश्चन ने कहा फिफ्थ सैंपल का मतलब ये वाला, इस सैंपल को यूज करते हुए आपको बताना है प्रोसेसिंग टाइम में कितना लगेगा, और क्वेश्चन ने खुद ने कह दिया using the first two digit of the random number, और रैंडम नंबर के शुरुआती दो यूनिट, शुरुआती दो यूनिट का मतलब 3757 में से 37 को यूज करना है। अब आपको देखना है ये 37 किस रेंज में फॉल कर रहा है। आप देखो, आप जब इसका क्यूमुलेटिव सीरीज बनाओगे तो आपके लिए समय कितना परसेंट है आपकी यहां पर, तो सर ये है आपका 30, तो 30 की सीरीज, सीरीज बनाओगे तो ये आएगा डबल जीरो से स्टार्ट होकर के 29 तक, फिर ये है 45, तो दैट मीन 75 हो गया, तो 75 हो गया तो ये 30 से स्टार्ट होकर के 74। अब मुझे एक चीज बताओ, ये 37 कहां फॉल करेगा सर? ये सेकंड आपकी रेंज में फॉल करेगा, और सेकंड रेंज का मतलब हो गया 2 मिनट का समय, तो आंसर हो जाएगा 2 मिनट। उम्मीद करता हूं इसमें भी कोई डाउट नहीं आया होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, एक company producing output X and Y uses standard costing, standard overhead content of each product is. आपको स्टैंडर्ड ओवरहेड का कंटेंट दे रखा है जो कि एक्स के अंदर लग रहे हैं 3 रुपए, वाई में लग रहा है 2.25 rupees per unit. Budgeted overhead जो है वो है आपका 860, बजटेड टाइम है 3440। मुझे एक चीज बताओ, आपके पास बजटेड ओवरहेड है 860, बजटेड टाइम है 3440, तो क्या मैं यहां पर पर आर ओवरहेड निकाल सकता हूं क्या, जिसे हम लोग स्टैंडर्ड रेट बोलते हैं? तो आप कैसे निकालेंगे सर? 860 में आप डिवाइड लगा देंगे आपके बजटेड आवर्स का 3440, तो आ जाएगा आपका 0.25 पर आवर, 0.25 पर आवर। अब मुझे एक चीज बताओ, आपको पॉइंट टू फाइव पर आ रहा है। आपको यहाँ पर ओवरहेड का अमाउंट दे रखा है कि एक्स के अंदर तीन रुपए है, वाई के अंदर two point two five rupees है। अब मुझे एक चीज बताओ, क्या आप यहाँ से एक ए को बनाने में कितने आवर्स लगेंगे वो बता सकते हैं क्या? आंसर है यस सर, बता सकते हैं। कैसे? एक घंटे के पच्चीस रुपए, सॉरी एक घंटे के पच्चीस पैसे, तो आपने कैसे निकाला होगा? इस तीन को निकालने के लिए क्या किया होगा, 0.25 को मल्टीप्लाई किया होगा आवर्स से और उससे आया होगा आपके पास थ्री, और यहाँ पर भी 0.25 से मल्टीप्लाई किया होगा आवर्स से, तो यहाँ आएगा बी के आवर्स, इससे आएगा 2.25। अब मुझे एक चीज बताओ, इससे क्या आप आवर्स निकाल सकते हो क्या? आंसर है यस सर, बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। कैसे? थ्री में 0.25 का डिवाइड लगा देंगे तो थ्री डिवाइड बाय 0.25, तो ए को बनाने में हमारे 12 घंटे लगे हैं और बी को बनाने में 22.5 डिवाइडेड बाय, सॉरी 2.25 डिवाइडेड बाय 0.25, तो इसमें हमारे को 9 घंटे लगे हैं। तो आपके पास स्टैंडर्ड आवर्स एक यूनिट को बनाने के आगे क्वेश्चन ने कहा एक्चुअल आउटपुट ये रहा 200 यूनिट और 100 यूनिट, एक्चुअल टाइम आपको दे रखा है, एक्चुअल ओवरहेड आपको दे रखा है, कंप्यूट ओवरहेड वॉल्यूम वेरिएंस। अब आपको पता है वॉल्यूम वेरिएंस का मतलब क्या हुआ? <coughs> Standard hours minus actual hours multiply by आपकी जो स्टैंडर्ड रेट है वो। अब मेरे पास स्टैंडर्ड आवर्स है क्या सर? स्टैंडर्ड आवर्स कैसे आएँगे सर? स्टैंडर्ड आवर्स होते हैं standard hours to produce actual output. अब standard hours to produce actual output तो कैसे आएगा सर? ए के लिए आ जाएगा 12 आवर्स एक यूनिट के लिए, तो 200 यूनिट के लिए 2400 आवर्स। बी की बात करूँ तो एक यूनिट को बनाने में 9 घंटे, तो बी की एक्चुअल 100 यूनिट को बनाने में सौ, 900 घंटे, तो अकॉर्डिंगली मेरे टोटल स्टैंडर्ड आवर्स आ जाएँगे 3300। तो मेरे टोटल स्टैंडर्ड आवर्स 3300, एक्चुअल आवर्स 3200। तो अल्टीमेटली आपका फॉर्मूला क्या कहता है? Standard hours minus actual hours multiply by standard rate, जो कि है 0.25 पर आवर। तो 3300 माइनस 3200, तो 100 आवर्स पॉजिटिव हो गए, मल्टीप्लाई बाय 0.25, तो 100 मल्टीप्लाई बाय 0.25, तो फेवरेबल का 25 आ जाएगा, तो C will be the correct answer. उम्मीद करता हूँ कि ये वाला क्वेश्चन का मेरे को, अ, चांसेस थोड़ा कम है कि पता नहीं आप लोग इतना अच्छे से इसको सॉल्व कर पाए होंगे नहीं कर पाए होंगे, इसलिए इंस्टीट्यूट 2 मार्क्स देता है। इतनी कैलकुलेशन आपको रफ में करनी पड़ेगी। अब आप इस आंसर तक तभी पहुंचोगे जब आपको ये पूरी कैलकुलेशन आती है, या फिर आसपास वाले की मदद से। चॉइस आपकी है, आप आसपास वाले पे भरोसा करते हो क्या? ये आ गया जी गेम थ्योरी का क्वेश्चन। गेम थ्योरी का एक क्वेश्चन बड़ा आसान सा क्वेश्चन था, टू बाई टू मैट्रिक्स आपको दिया हुआ है।
आपको क्या करना होता है, रो में मिनिमम वैल्यू निकालनी है। अब आप मुझे देखो फोर और सिक्स, इसमें मिनिमम क्या है सर? फोर। माइनस टेन और प्लस टेन, बच्चा यहां कंफ्यूज, सर माइनस टेन बड़ा कि प्लस टेन बड़ा? अरे भाई साहब सिंपल है ना, माइनस टेन छोटा है, मतलब छोटा पता करना है अपने को मिनिमम, तो ये आ जाएगा माइनस टेन, तो मिनिमम आ गया रो मिनिमम। अब आपको कॉलम मैक्सिमम पता करना है, तो चार और माइनस दस, इसमें से बड़ा कौन सर? चार। छह और दस, इसमें से बड़ा कौन सर? दस। अब आपको वैल्यू ऑफ गेम पूछी है। अब वैल्यू ऑफ गेम क्या होती है? अगर आप लोगों के लिए रो का जो मिनिमम आपने निकाला उसका मैक्सिमम, जिसे हम मैक्सिमिन कहते हैं, तो यहां पर मैक्सिमिन क्या होगा? मिनिमम का मैक्सिमम। तो चार और माइनस दस, इसमें से दोनों में से कौन सा बड़ा है सर? चार। तो मैक्सिमिन तो हो जाएगा आपका चार। आपको यहां पर यह क्या है, मैक्सिमम है, कॉलम मैक्सिमम। अब आपको इसका मिनिमम लेना है, जिसे हम लोग मिनीमैक्स कहते हैं, तो ये हो गया मिनीमैक्स। अब मैक्सिमम का मिनिमम, तो चार और दस, इसमें से मैक्सिमम मिनिमम क्या है सर? चार। अगर आपका मैक्सिमिन और मिनीमैक्स की वैल्यू सेम आ जाए तो यही आपका वैल्यू ऑफ गेम है, इसलिए इसका आंसर आपका ए है। उम्मीद करता हूं कि यह भी आप लोगों का सही रहा होगा अगर आपने किया है तो। यह एक बहुत ही आसान सा सवाल, मतलब जिसको फॉर्मूला पता है वो आंसर कर लेगा। क्वेश्चन ने आपको टोटल फ्लोट दे रखा है, फ्री फ्लोट दे रखा है और आपसे इंडिपेंडेंट फ्लोट पूछा है। आपको पता है टोटल फ्लोट क्या होता है? बड़ा सिंपल है सर, आप एलएसटी ईएसटी का डिफरेंस ले लो, चाहे एलएफटी ईएफटी का डिफरेंस ले लो। फ्री फ्लोट क्या होता है सर? टोटल फ्लोट में हेड इवेंट के स्लैक को लेस कर दो तो आ जाएगा फ्री फ्लोट। इंडिपेंडेंट फ्लोट क्या होता है? ये आपको दे रखा है दस, ये आपको दे रखा है सात, और इंडिपेंडेंट फ्लोट होता है फ्री फ्लोट में से जब आप टेल इवेंट का स्लैक, टेल इवेंट का स्लैक लेस कर देते हो। अब आपको क्वेश्चन ने यहां पर टेल इवेंट का स्लैक दे रखा है दो दिन, तो सेवन में से टू लेस करोगे तो आ जाएगा फाइव, तो इंडिपेंडेंट फ्लोट हो जाएगा आपका फाइव डेज। उम्मीद करता हूं ये तो बहुत आसान से क्लियर हो गया होगा। फिर उसके बाद में कुछ थियरी का पार्ट है आपका पॉइंट नंबर थ्री, इसके लिए सी आपका करेक्ट आंसर होगा। ये आपके चारों के सॉरी तीनों के तीनों आपके फाइनेंशियल एनालिटिक्स टूल थे, ये भी आपके हैं, ये अपने एमसीक्यूज बुक में आपको मिल जाएंगे। देन उसके बाद में क्वेश्चन कहता है कि नीचे which of the following is not a part of qualitative type of forecasting technique, और आपको पता है एक्सपोनेंशियल स्मूथिंग जो है ना ये क्वालिटेटिव नहीं क्वांटिटेटिव होता है। तो इसी के साथ पॉइंट नंबर फिफ्टीन भी हो जाएगा कंप्लीट। तो जैसा मैंने आपको कहा था कि ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव मिनट्स में मैं इसको कंप्लीट करूंगा, मैंने कंप्लीट किया है ट्वेंटी फोर मिनट्स में। उम्मीद करता हूं कि मैंने आप लोगों को बिल्कुल अच्छे से सारे सॉल्यूशन प्रोवाइड किए होंगे। वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं आउट ऑफ these thirty marks, और किसमें मार्क्स कट रहे हैं ये भी मुझे जरूर से बताइएगा। एंड किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो you can ask me. Okay guys, that's all guys, bye bye, take care, ध्यान रखिएगा आपका और आपके अपनों का। This is CA CMA ASHUTOSH LATA signing off. दिल से बोलते रहेगा, कॉस्टिंग आसान है और डेफिनेटली रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा। आप लोग बिल्कुल बेफिक्र रहिए, आपका पेपर अच्छा गया होगा, और अगर अच्छा नहीं भी गया तो भी घबराने की बात नहीं है। आप लोगों को अगर आपने मेहनत की है तो डेफिनेटली आपको पास होने से कोई नहीं रोक सकता है, कोई भी नहीं, मार्क माई वर्ड्स, कोई भी नहीं। Okay guys, all the best.